लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चनल्स को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें करें लेटेस्ट अल्स करें करें लेटेस्ट ôngश्सक्राइब करें नहीं कढसे हुए March अम्नमाश्षिवाय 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 झाल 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 मैं ओमकार हूँ युग युग से प्रकृति के धरा तल पर भाव पूर और भाक्ति भाव के उभरते गीतों का मैं कीत कार हूँ। मैं ओमकार हूँ। बंदी बनाए देवदाओं को राक्षस तारकासुर की सभा में लाते हैं। तारकासुर नारद और देवगण पर प्रहार करता हैं। पर वे अद्रिश्य हो जाते हैं। उन्हें पकड़ने के लिए राक्षस पीछा करते हुए सागर किनारे दारुक के खेत्र में प्रवेश करते हैं। दारुक को जब वे अपना परिचय देते हैं तो वे उनके साथ सहीयों करता है। शिवभक्त सुप्रिय अपने साथियों के साथ जलियात्रा में शिवजाब करते हुए दारुक के हाथों बंदी बन जाते हैं। यह कहां आए हूँ, हमारे दुर्गन के मश्कुत भड़ा जा रहा है। इंडुस्त राक्षा सुने तो गुफा का द्वार भी बंद कर दिया। अं मिर्ट्यू रिष्चित है भाई, यह राक्षा साम हमें नहीं चोड़ेंगे। अरे मिर्ट्यू, इतने निराश क्यों होते हों। मिर्ट्यू के मुख में पहुचने के पश्चात क्या अब भी तुम्हें जिवित रहने की आशा है। जब भगवान के नाम का स्मर्ण करते हो तो उस पर विश्वास करना भी सिखो। जब विश्वास नहीं है तो केवल मुह से जाप करते रहने से कोई लाब मुह नहीं है। जब तुम उसे अपना मानोंगे तब ही वो तुम्हारी पुकार से लेगा। बड़ी बड़ी बाते करने से कुछ नहीं होगा भीया। क्या से मुक्त होने का उपाय सोचो। हमारे पास ना पत्र हैं ना फोड़। ना अक्ष्यत न कुम कुम न धीपंग। हमारे पास कुछ भी तो नहीं है। कुछ है तो केवल हमारी भावना करने। हम दीन दुख्यों की प्राथना स्विकार करने। हमारी लक्षा करने। बड़नों शिव प्राथना का आरंभ करने। हमारी इस प्राथना रड़नों शिवाई ओम नमाश्षिभाई ओम नमाश्षिभाई ओम माश्षिभाई ओनमस्यान तो अइसना आई मुर्खों मिंद्यू के मुंज कर भी तुम लोग अंय तक ऊषिक नाथ नहीं भूला ओनमस्यान अरे पेख के ओन तुमारी लेक्षा के से कके हाँ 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 अब कहो मित्रो अगवान शिव ने हमारी पुकार सुन ली ना आँ हम इस विश्वास का भल मीठा होता है ना तो फिर बोलो एक साथ ओ आँ महामाली दारूग! महामाली दारूग! दारुग दार अमारी रक्षा करो! शीकरा हो धत्राट प्हाँ हुआ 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 है कि आध हरा है किसने बराइहे तुम्हारै ये तुरदशा प्फाने कुफा के सरो ने शिव के सेर्पोंने जो शिवलिंग से निकले थे शिव, शिवलिंग इस शिव ने बहुत गरबन मचारग किये मुझे इसका साजा ठीक करना ही होगा अभटान न को शोड़र में जो, आओ देखते हैं कहां है थीआं क्या हुआ तुमने कृपा नहीं देखि भुद्वान शिल्टी इतना समझाने पर भी तुम लोगों का विश्वास तूट क्यों जाता है क्या करें शुत्री भाईया राक्षेस का भै विश्वास भिला देता है सत्के तो यह है कि तुम्हारे मन में विश्वास है ही नहीं कारण की जहां विश्वास होता है वहां भै हो ही नहीं सकता विश्वास जल में लहर की भाती आता और चाता है तुम्हारे मन में भै ने अप क्या करें प्राणों का मौह तर्व लाये हो यह वह कहो कहां से लाये हो क्या हाट से वीग्रेय करके कि लाये हो कि जिसने इस चुर्फी पर चण दिया कि के वलुज है यह उसी को सबopolक चुदक प्राण की रक्षा काओव दाये करेंगे महावली इन शिवालों को मार काट कर इनके शल्ट समुत्र में भैग दो हाँ दैरुप दादा बहुत अहिंकारी हो गए है ये शिव नाम वाले आज सब का कारे पूर्ण कर देता हूँ शिव का भी और शिवालों का भी यही होना चाहिए हमारे स्वामी महावले तरकासुर भी इन शिव नाम वालों से बहुत तंगा चुके हैं वह ठश लेटेको कर देता हूं तरकासुर का भी और तुमहारे भी आने दो भगवान शिव हमारी रक्षा करेंगे इन्तु वे रक्षा तब करेंगे जब हम मन में विश्वास के साथ उनकी शरण में जाएंगे हम सब सरणागत हैं तो आराधना करो शिर्की वे हमारी रक्षा करेंगे ओम नमा शिवाय! ओम नमाश्वाय ओम नमाश्वाय ओम नमाश्वाय ओम नमाश्वाय निरभय रहो ये बाशुपतास्त ग्रहन करो ये तुमारी रक्षा करेगा राक्षस दारुक इसी ओर आ रहा है अर्थात वो अपनी पृत्य की ओर बढ़ रहा है प्रिय भग्सु प्रिय तुमेश पाशुपतास्त से उसका वद्ध करके सदा सदा के लिए शेत्ध को आतंक हीन कर दो उठाओ ये पाशुपतास्त्र आति ह्ये ह॒म्णमर शेवाए हुह हुई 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 आप प्तरात है हुई कि अधियों दुष्ट का भय बड़ा या भगवान का विश्वास इस सत्य को जीवन में कभी मत भूलना साथियों कि भगवान हमें ऐसी विकट परिस्थिती में डालेंगे जहां से निकलने की संभावना ना हो उन्होंने बार-बार हमारी रच्छा की है हमें उनका अभार मान अजाहिए ठिने यहालश भर वाउन रेता है हम उनकी संताने है ह Намुद दक्षा करते हैं परांस समने कि नहीं आते ध दरशं की नहीं देतें उन्हें पोकारी बुलाइए आएंगे धर्शन अवश्ष्य देगे तो चलो हम सब मिलकर पकारते हैं ओम नमस्वाय कि लुखिय परिये भक्तिजनु प्रिये भक्तों प्रिये नाथ ओ नमस्य पल्याण वांग्शिव शंकर की है अग्वन आपके दर्शन पाकर आज हमने सब कुछ पालिया प्रफिए अब जीवन में कुछ भी पाना शेश नहीं है मेरा जीवन धन्य हो गया प्रफिए भक्सों प्रिय हम तुमारी भक्ति भावना द्रड विश्वास और आस्त से अत्यंत प्रसंद हुए जो कामना हो मांगो आपके धर्शनों की कामना थी प्रफू जो पोर्ण हो गई अब यहीं कामना है कि आपके दर्शन सदा होते रहें सदा के लिए दर्शन की इच्छा है तो उपाय करना होगा शुप्री अवश्य करूंगा भग्वन आप जोति इसरे भी अत्याचार्न कर साथ उन पर आपकी क्रपा सदा बनी रहें तत्खास्तु तुम्हारी इच्छा के अनुसार इस स्थान पर एक जोतिरलिंग की व्थापना होगी है और वो जोतिरलिंग नागेश्वर जोतिरलिंग के नाम से प्रसित्त होगा जो भग्व कि इस ज भी नागु का भय होगा, नहीं अकाल बृद्यु का, गल्यान भवा। भगवान नागेश्वर की है, भगवान नागेश्वर की है। शिवके जनों जनों काराग संकट पढ़ने पढ़े। तब तब जो विर्यों की में पथा ले जर अगर शिवशंगर। अगर अगर शिवशंगर। अगर अगर शिवशंगर। अगर अगर शिवशंगर। अगर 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 शिवशंगर। अगर शिवशंगर। अगर शिवशंगर। इसके संधे संधेली वहा महा पें तुमैशिव कछता वैदी शुवाना वैके संचиком शंच कया या जो तिरो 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 समजदाशना है ये वो तिरो तिरो तिरैंट यहाँ जाबाई छंग मला कें पें जड़त कर यहां यहां तो यह खुण हुसी काचि और त मदेश्मृ शिव की आराधना अर्चना करते हुए सुप्रीय और उसके साथ ही औने मनोवांचित भल पा लिया भाक्तों की पुकार से अजर अमर शिवशंकर सदा सदा के लिए नागेश्वर जियोतिरलिंग के रूप में प्रतिष्ठित हो गए दूसरी ओर पार्वती मनुवांचित भल प्राप्त करने के लिए एक आग्रचित अपने उद्यान के एकांत स्थान पर शिवा राधना में निमगन है और उसकी प्रियसकी जया व्यग्रता से उसे ढूंड रही है विजया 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 यहां भी नहीं वहां भी नहीं फिर गई कहां विजया ने कहा था कि तू भी उसे खोज और वो स्वयम खो गई अब मैं कहां खोजी हूं उसे अरे विजया तू कहां रह गई थी तू बोलना तू कहां थी अब तक तेरी मती मारी गई है तू नहीं तो कहा था कि मैं इधर जाओ और तू अधर जाएगी पारवति को ढूंडने के लिए तो मैं ढूंडी रही हूं तो अब तक उसे ढूंडी रही है क्यों तूने ढूं यह है उसे नाइग फिर तो मैं भी तुक से यहीं प्रश्ण कर सकती हूं कि तुक अब तक तूलती रही है उसे अर्फात पारवती नहीं में नहीं कहां गई होगे विजया मुझे तो लगता है वो हिंगेरे शिखर पर शिपजी के पास गई होगा नहीं वो वहां नहीं जा सकती कुझ नहीं जा सकती कौन रोके का उसे छीविजी ने तो कहा था कि वो एकान चाहते हैं और कोई उनके समी पाकर उनकी एकान समाधी ना डाले अध्य है कहा थी पर क्यों पारवती शिशी की बात 양टी उप मानेगी जो है मैं तेरे मस्तिष्ट ने तेरा साथ छोड़ दिया इस पर फिर विचार करेंगे किसके मस्तिष्ट ने क्या छोड़ा है अभी चल कर पार्वति को ढूंडते हैं चल चलो मैं ओंकार नदी की कलकल भावरे की गुंजन पवन की संसन और पक्षी की मदुर चैक में जो मदुर संगीत है मैं है उसका संगीत कार हूं मैं ओंकार हूं तारका सुर्के सैनिकों के कहने से दारुक ने सुप्रिय और उसके साथियों को देवगण समझ कर बंदी बना दू लिया पर सुप्रिय ने गुफा के भीतर भी अपने साथियों के मन में शिवभक्ति का राग जगा कर उन्हें निर्भय बना दिया तारका सुर्के सैनिक दारुक को उकसाते हैं और दारुक शिवद्वारा प्रदत्थ पाशुपत शस्त्र से माना जाता है सुप्रिय और उसके साथियों की शिवभक्ति से प्रसन्न होकर भोले नात प्रकट होते हैं और उन्हें दर्शन देते हैं वर्दान स्वरूप उस अस्थान को नागेश्वर जयोतिर लिंक का नाम देने की खोशुणा करते हैं उधर हिमालय भावन में जया विजया पार्वती को खोजती हुई वहां पहुंचती है जहां एकोने में पार्वती पंचाक्षरी मंत्र का जाब कर रही है वहां कहां ? हे मेरी मां मस्तिश के साथ साथ इसकी आखे भी गई जह अरे मेरी आखोस तेक वो सामने अरे वह पारवर्दी है या कोई रिशीपुनी चल चल कर देखते हैं चल अरे ओ क्यानी जी अरे ओ क्यानी ओगे जी अरे वह प्रश्ण प्रश्ण कहा रहा हां प्रश्ण तो कब का उत्तर बन गया है तुम्हें हर समय छेर चार ही सूचती है हर समय नहीं समय समय पर यदा कदा अर्थार कभी कभी देखो जब कोई ध्यान में बैठा हो तो उसे बाधा पहुंचाना उचित नहीं है वो पाप का भागी होता है माईरे माई हम तुम्हारे पाप में भागीदार नहीं होंगे हम तो केवल तुम्हारी प्रसनता और तुम्हारे सुख में ही भागीदार बनेंगे इसके लिए तुम दोनों को मेरी एक बात माननी होगी अवशे मानेंगे तो फिर तुम दोनों यहां से चुपचाप चली ज आपको क्या वो हिमाल्य राज से उचे हो गए यह कहां कन्याय है कि हमारी ही भूमी पर आयाती थी हमारा हित्रसका करें हमारे मान सम्मान का तनिक भी विचार नहीं किया उन्हें उत्र मेना इसमें इतना उतेजित होने का क्या कारण है है मां है जिने अपना आत्म सम्मान और स्वाभिमान बृए है उनके लिए उतेजना का ही कारण है वहला ये भी को बात हुई क्याल पती ने हमारे ही रज्जक्षेत्र में आकर हमारा ही अपमान किया एकान प्रियता की ओड में उन्होंने हमें हमारे ही स्थान पर आने से रोका, तुम ही कहो मा, यह अपमान नहीं दौर क्या है, कोई भी स्वाभिमान निव्यत्ती ऐसा अपमान सहन नहीं कर सकता स्वाभिमान और अहंकार में अंतर होता है पुद्र तुम्हारे उतेजना की मूल में तुम्हारे अधिकार का अहंकार है यदि हमें हमारे शेत्र के अत्रिक किसी और स्थान पर आने से रोका जाता तो तुम्हारे एम को ठेस नहीं लगती अहंको चोड तो इसलिए लगी है कि तुम्हें तुम्हारे अधिक्रत स्थान पर आने से रोका गया है परन्तु मा उन्हें ये तो सोचना चाहिए था कि यदि वो हमें हमारे ही स्थान पर आने से रोकेंगे तो हमारी मान सकता किस और गती मान होगी सारी स्थिती जानते हुए भी तुम ऐसी बाते क्यों कर रहे हो पुत्र क्या उन्होंने नंदी को भेजकर हमसे अनुमती नहीं मांगी थी और स्वर्ष्ट नहीं किया था कि वो एकांत वास के लिए हिंगेरी परवत पर आना चाहती है कि पूत्र अगर एकांत की समस्या नहीं होती तो क्या कैलाश परवत का शेत्र छोटा था उनके लिए अरे जया पार्वती कहां है मैंने भी उसे प्राता काल से नहीं देखा कहां गई है वो क्या बात है तुम दोनों बोलती क्यों नहीं हो कहां है पार्वती वहाँ वहाँ कहां वो उध्यान में उध्यान में उध्यान में अकेली क्या कर रही है ध्यान कर रही है ध्यान कर रही है किसका ध्यान भगवान शिव का ध्यान शिव का ध्यान तुम दोनों से बुला पर साथ में क्यों नहीं लाई कैसे लाती वो तो किसी से बात करने के लिए भी तयान नहीं है जो हमारा अपमान करें पार्वती उसे शिव की अरातना कर रही है क्रोध और उत्देजना से किया हुआ कोई भी कारे शुप नहीं होता पुतु धेरे करो किन्तु पिता श्रीह जिस शिव ने हमारा अपमान किया पारवती उसी की आराध्रा कर रही है क्या ये उचित है अपने माता पिता के समक्ष उचित और अनुचित का प्रश्न करना क्या संतान के लिए उचित है और तुम्हारा ये मान लेना कि शिव ने हमारा अपमान किया है क्या ये उचित है किसी की अराध्रा में विक्ण डालना भी क्या उचित है पुक्तर दो पुक्तर इन दोनों को कौन समझाए कि शिव्लीला का रह सकते है कितने अज्ञानी है ये दोनों ओ नमस्षिवाई ओ नमस्षिवाई ओ नमस्षिवाई ओ नमस्षिवाई नारायल नारायल श्रीमन नारायल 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 श्रीमन नारायल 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 श्रीमन नारायल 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 श्रीमन नारायल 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 न पार्वती का शर्चत प्रणाम स्विकार करें देवर्शी कल्याण भावत तुम्हारी मनो कामना पूर्ण होगी मेरी मनो कामना के विशे में आपको ग्यान है देवर्शी कुछ कुछ है कुछ तुम बताओ पूर्ण ग्यान हो जाएगा आप तो अंतर मन की बात जान लेते हैं मुनिवर्ण मैं क्या बताऊं तो समझो कि वही जानकर मैं यही कहना चाहता हूं कि भगवान शिव की प्राप्त चुना है सही है अर्थाद अर्थाद तुम्हारी शिव भक्ति ही तुम्हें भगवान शिव तक पहुचाएगे नाराय नाराय त्रिष्टता क्षमा करें तो एक प्रश्म पूछू देवर्शी अवश्य अवश्य पूछो प्रकट रूप में आप भविश्यवानी करही च शिव जी जो मेरे आराध्य है वे मेरे भावी पती होंगे फिर उन्होंने मुझे दर्शन देने से वंचित क्यों किया अलव के कारिया जब लोकेक रूप में संपन्न होते हैं तो उनका रूप विचित्र हो जाता है मैं कुछ समझी नहीं देवर्शी सत्य यह देवी कि भक्त उनके समीब आते हैं जा नहीं रोकने पर समीब जाना कैसे संभव होगा देवर्शी यही तो परिक्षा का सबसे कठिन स्थल और मोड है भक्त को यहाँ धैर और विवेक से काम लेना चाहिए देवी तुम्हें निराश होने के अवश्यक्ता नहीं तुम्हारा तो उज्वल ही उज्वल है क्रिपया यह तो बताए कि अब मुझे क्या करना चाहिए उत्सा और भक्ति के साथ आगे बढ़ना चाहिए पर कैसे भगवान शिव के समाधी स्थल पर पहुचकर उन्हेरी जाने तथा अपनी और ध्यान देने के लिए प्रेवित करके भगवा आते हैं देवाशे कल्यान भोड नारायड नारायड ओ नमस्षिवाए करना चाहिए करें करें स्वामी के एक आंध्यान में बाधाना डाले अभी अभी तुम क्यों बाधा डाल रहे थे उन्हें पुष्परपित करके मैं वह सब नहीं कर रहा था मैं तो अपने स्वामी और आराध्य की अराधना कर रहा था मैं भी वही और उतना ही करूंगी अपने आराध्य की मौन पुजा करने आही हो मेरी उपस्थिती से उन्हें तनिक भी विक्म नहीं पड़ेगा करियो कर दो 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 दो कर दो है। मेरे आराथ आप तो अंतर यामी हैं आप मेरे मन की भावना और भविश्य दोनों का ज्ञान रखते हैं मुझे पूर्ण विश्वास है कि आप मेरे मनों का अवना अवश्य पूरी करेंगे अरे जया विजया कहाँ चली गई क्या हुआ मां उत्र ये जया विजया कहां चली गई कहीं देखा है तुम्हें यहीं कहीं होंगी तुमने देखा है पार्वती को नहीं मैंने नहीं देखा कहां गई थी तुम्हें बोलती क्यों नहीं कहां गई थी तु पार्वती अपने कुल की लाज मर्यादा का विचार है तुम्हें विचार होता तो वहां चाती ही क्यों उसके पास जिसने हमारा अपमान किया अपमान सम्मान का विचार ना भी हो तो भी क्यों इसका वहां जाना उचित है उस भजन से लिप्टिक के लाश पती और योगी के पास भाईया मैं आपसे विनिती करती हूँ कि आप उनके सम्मान में कुछ न कहें उससे सुना नहीं जाएगा क्यों नहीं सुना जाएगा जब मैं कह सकता हूं तो तुम मेरी बहन हो कर क्यों नहीं सुन सकती इसलिए कि वे मेरे आराथ हैं किस ने कहा उसकी अराथ ना करने के लिए आप से किस ने कहा उनके प्रती अपने मन में दुर्भावना रखने के लिए क्या ये मेरे प्रशन का उत करते हैं उसी मन बुद्धी के आधार पर मैं उनके आराधना करती हूं तुम बुद्धी से नहीं मन और भावनाओं से कार्य कर रही हो पार्वती जीवन के निर्णे भावनाओं के आधार पर नहीं होते भाहिया मैं आपसे पुना प्राधना करती हूं कि आप मेरी शिव आरा क्या मा और भाईय को प्रसंद करके तुम्हारी और अराधना पूर्ण हो सकेगी सभी ओर से विचार कर लू पारवति मार्ग में अनेक बाध आये हैं मैंने पूर्ण विचार करलिया है मैं मार्ग की सभी बाधाओं को एक और करके अपने आराध्य तक पहुंच जाओंगी एक पहुंच जाओंगी कि यहां आती है और मनी मन पूजय अर्चना करके पापस चली जाती है कि तुशिवशंकर की समाधी नहीं तोड़ती है वो तो अडेग अपनी समाधी में लीन एवं अबस्थित है तो क्या भूलिनाथ की समाधी कभी तूटेगी नहीं नहीं ऐसा नहीं है किन्तु यह क्यात नहीं है कि यह समाधी कब तक तूटेगी मेरा विचार है इस विशम में ब्रह्मा जी कुछ पता सके हैं हाँ हमें उनी के पास चलना होगा देवराज इंद्र तथा देवगण हिंशिखर पर पार्वती की निरुत्तर शिवाराधना को देख कर चिंतित थे उनका मन आशंकित था कि भगवान शिव पार्वती की आराधना स्वीकार करेंगे अथ्वा नहीं यदि पार्वती की उपासना भगवान शिव के मन में अनुराग उत्पन्न न कर सकी तो उनके भविश्य की स्थिति क्या होगी क्या होगी क्या होगी हुआ हुआ हुआ! हुआ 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 है हुआ हुआ है